नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको खीरे के छिलके से मिलने वाले कुछ फ़ायदों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, खीरा जो होता है उसके बिना हर सलाद अधूरा अधूरा सा लगता है, लेकिन दोस्तों सिर्फ सलाद का स्वाद बढ़ाने वाला खीरा, क्या आप जानते हैं कि आपकी सेहत को भी बहुत ही बेहतरीन बना सकता है? क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत अधिक मात्रा में पानी, vitamin K, vitamin C, vitamin B अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें सोडियम, तांबा, अमीनो एसिड, कार्बोहाइड्रेट्स, घुलनशील और अघुलनशील फाइबर, मैग्नीज, मैग्नीशियम, सिलिका जैसे खनिज तत्व भी प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। यह न केवल आपके सौंदर्य को बढ़ाते हैं बल्कि अनेक बीमारियों से भी आपके शरीर को बचा कर रखते हैं। अक्सर दोस्तों हम खीरा जो होता है उसको छील कर खाना पसंद करते हैं, हम उनके छिलकों को फेंक दिया करते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप खीरे को छिलके सहित ही खाएंगे तो इससे आपके शरीर को ढेर सारे स्वास्थ्य लाभ मिलेंगे। तो आज हम आपको उन्हीं में से कुछ स्वास्थ्य लाभों के बारे में जानकारी देंगे। इसे जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, खीरे का छिलका जो होता है वो अघुलनशील फाइबर से भरपूर होता है। यह फाइबर आपके पाचन तंत्र के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है क्योंकि यह कब्ज़ की समस्या को दूर करता है और इसके सेवन से आपका पेट नियमित रूप से साफ हो जाता है। एक स्वस्थ आहार के लिए महिलाओं को नियमित रूप से 25 ग्राम फाइबर और पुरुषों को 38 ग्राम फाइबर की ज़रूरत होती है और छिलके समेत खीरा खाना आपकी इस ज़रूरत को पूरा करता है। वहीं दोस्तों, खीरे के छिलके में विटामिन के भी मौजूद होता है। विटामिन के प्रोटीन को सक्रिय करने में मददगार होता है, जो शरीर में स्वस्थ हड्डियों के रख-रखाव, सेल्स के विकास और रक्त के थक्कों को बनने से रोकने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। खीरे के मुकाबले इसके छिलके में विटामिन के बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। छिलके समेत खीरे के बाउल में लगभग 49 माइक्रोग्राम विटामिन के होता है, जबकि छिले हुए खीरे में इसकी मात्रा मात्र 9 माइक्रोग्राम ही होती है। इसलिए दोस्तों आप खीरे को बिना छिले ही खाइए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा।
वहीं दोस्तों, यह प्राकृतिक रूप से कम कैलोरी वाला होता है। आप भूख लगने पर खीरा खाएंगे तो इससे आपको वज़न कम करने में बहुत ही मदद मिलेगी, क्योंकि इसमें कैलोरी की मात्रा प्राकृतिक रूप से बहुत ही कम होती है, जैसा कि मैंने आपको बताया। वहीं दोस्तों, अगर आप छिलके समेत खीरा खाएंगे तो यह खाना तो और भी फ़ायदेमंद होगा आपके लिए, इसलिए आप बिना छिले ही खीरे को खाइए। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप त्वचा को निखारना चाहते हैं, त्वचा में ताज़गी बनाए रखना चाहते हैं, तो इसके लिए आप खीरे के छिलकों का सेवन कीजिए। इसे इस्तेमाल करने के लिए खीरे के छिलकों को निकालकर उसे अच्छी तरह से सुखा लीजिए और फिर उसे अच्छे से पीसकर उसमें नींबू की कुछ बूंदें मिला लीजिए। अब दोस्तों, एक कटोरे में इस पेस्ट को डालिए और उसमें एलोवेरा जेल मिला लीजिए। फिर अगर आपके पास एलोवेरा जेल नहीं है तो आप इसकी जगह पर थोड़ा सा गेहूं का आटा भी मिला सकती हैं। दोस्तों, इस पेस्ट को अपनी त्वचा पर लगाइए और सूखने के बाद वॉश कर लीजिए। अगर आप हफ्ते में तीन से चार बार इसका इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपका त्वचा जो है उसमें ताज़गी भी बनी रहेगी और उसको निखारने में भी मदद मिलेगी। तो दोस्तों, खीरे को छिलके समेत ही खाना हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभकारी होता है, इसलिए इसे बिना छिले ही खाइए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। और आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।